हेलो गाइस तो आज मैं अपनी दीदी के पार्लर आ गई। मुझे बालों में थोड़ा केराटिन करवाना था तो मैं दीदी के पार्लर आ गई। तो आप देख सकते हो कि इसका प्रोसेस क्या है। पहले तो मैं गई थी हैंड मतलब हेयर वॉश करके, लेकिन दीदी वहाँ पे फिर से मेरा वहाँ पे हेयर वॉश करवाई। तो इन इन लोग जो स्टाफ लोग हैं, उन लोग फिर मेरे पूरे अच्छे से दो दो बार करके मेरे हेयर को अच्छे से मसाज दे दे करके पूरा हेयर को वॉश किया। उसके बाद फिर थोड़ा सा फोर्टी फोर्टी शायद फोर्टी परसेंट बाल को आपको थोड़ा ड्राई करना पड़ेगा। पूरी तरह से ड्राई नहीं करना है। आ, मुझे लगता है फोर्टी परसेंट तक या फिफ्टी परसेंट तक ही हाफ थोड़ा मेरे बाल को ड्राई किया गया हेयर ड्राई से। और इन लोग स्टाफ लोग को दीदी सिखा रही थी कि hair dry hair dryer hair dry कैसे चलाया जाता है। तो फिर उसके बाद फिर वो बाल को हेयर ड्राई होने के बाद फिर ये प्रोसेस है क्रीम लगाने का। तो उन लोगों ने फिर वहाँ पे टेबल सारा बिजी था, सारे कस्टमर लोग थे। तो फिर मुझे ही हाथ में थमाई कि लो पकड़ो और फिर वो मेरी दीदी जो थी वो फिर पूरा मेरे बालों में केराटिन लगाई, वो क्रीम जो था वो लगाई। उसके बाद क्रीम लगाने के बाद गाइस इसको ना ड्राई करना होता है बालों को। तो मतलब प्रोसेस बहुत छोटा है पर इसको करने में ना बहुत टाइम लग जाता है, क्योंकि थो, थोड़ा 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 ही बाल लेकर के आपको उसको पहले ड्राई करना होगा, उसके बाद ड्राई करने के बाद फिर उसको स्ट्रेट करना होगा। तो फिर स्ट्रेट करने के बाद फिर देखो ये मेरा फाइनल रिज़ल्ट है और इसे करने में मुझे पाँच घंटे लगे थे, क्योंकि दीदी अकेली थी तो स्टाफ लोग को उतना आइडिया नहीं था करने का, तो दीदी अकेले हो गई थी तो बहुत टाइम लग गया करने में। और गाइस ये मेरा फाइनल लुक है। दीदी को बहुत ज़्यादा पेन होने लगा मेरा बाल को करने में, तो फिर दीदी बोली थोड़ा मेरा मसाज कर, तो फिर मैं थोड़ा सा दीदी को मसाज की। और फिर गाइस देखना मेरा फाइनल लुक तो यही है। आप लोगों को कैसा लगा मेरा वीडियो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट करके बताना।